हेलो दोस्तों, मैं doctor pharmacist CN GAJBHIYE आज आपके लिए न्यू प्रोडक्ट लेकर आया हूँ। न्यू प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको उसका उपयोग बताऊंगा, क्या उपयोग होता है, उसके साइड इफ़ेक्ट बताऊंगा, उसके बारे में फुल डिटेल दूंगा दोस्तों। तो वीडियो को आप पूरा दे, देखें दोस्तों, न्यू प्रोडक्ट के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों।
क्या आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, कील मुहासे हैं, दाग धब्बे हो रहे हैं, कील मुहासे हो रहे हैं, दाग धब्बे होने के बाद आपके चेहरे पर काले निशान बन जाते हैं, काले निशान है। साथ ही साथ क्या है दोस्तों, आपके चेहरे पर यदि चमक नहीं है तो ये वीडियो आपको देखना चाहिए, ठीक है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं सब समस्याओं को ठीक करने वाली क्रीम के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इस क्रीम का उपयोग जो है दोस्तों, स्किन जो डॉक्टर होते हैं, स्किन वाले जो डॉक्टर होते हैं, वो ज़्यादा मात्रा में इस क्रीम का उपयोग करते हैं। वह क्रीम है दोस्तों ट्रिटेनोइन क्रीम। हो सकता है दोस्तों आपने ये नाम पहले कभी सुना हो या फिर ना सुना हो। यह दवाई का मूल नाम है, यह दवाई का कंटेंट है दोस्तों ट्रिटेनोइन, ठीक है दोस्तों। और आप मेडिकल स्टोर में ये दवाई जो है दोस्तों, आप Ratino A cream के नाम से इसको मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगी। ये ट्रिटेनिन क्रीम के नाम से आपको मिल जाएगी, ट्रेड क्रीम, रेटेक्नाइल क्रीम, ट्रेवोर क्रीम। इस क्रीम को लगाते समय आपको दोस्तों आपके जहन में एक बात आएगी कि ये क्रीम का उपयोग किस किस समस्याओं को ठीक करने में इसका उपयोग किया जाता है। इस क्रीम का, इसको चेहरे पे किस प्रकार लगाना है और चेहरे पे किस प्रकार से ये काम करेगी और चेहरे पे लगाने का तरीका क्या है क्रीम का। साथ ही जानेंगे दोस्तों इस दवाई को लगाने के बाद कुछ समस्याएं देखने को मिलती है तो क्या वह खतरनाक होती है, इसी विषय में दोस्तों आगे वीडियो में बात करेंगे। ट्रिटेनोइन क्रीम जो है दोस्तों रेटेनॉइड ग्रुप की एक दवा है जो कि दोस्तों vitamin A का ही एक प्रकार है। इसे रेटेनॉइड क्रीम भी कहते हैं। यह दवा क्या करती है दोस्तों, स्किन के जो सेल्स है उसके टर्नओवर को बढ़ा देती है। ये क्या करती है क्रीम दोस्तों, डेड सेल जो होती है उसको जल्दी से क्लीन करके वहां पर नई सेल्स लाती है, ठीक है दोस्तों। जैसे दोस्तों आपको pimples हुई, pimples होने के बाद क्या है, दाग बन गया। दाग बनने के बाद क्या होता है दोस्तों, जब आप इस क्रीम को लगाओगे तो वो क्रीम क्या करेगी, दाग को हटा देगी और वहां पर क्या है, नई सेल्स आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से यह डेड सेल जो होती है उसको रिमूव करके नई सेल्स को वहां पर ला देती है, ठीक है दोस्तों, जिससे कि दोस्तों चेहरे पर होने वाली समस्याएं जो है जल्दी जल्दी ठीक हो जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों कि इस क्रीम को किन किन बीमारियों में प्रयोग किया जाता है, किन किन बीमारियों के लिए प्रयोग किया जाता है, इस क्रीम का कैसे यूज़ किया जाता है, यूजेस की बात करेंगे डिटेल में, ठीक है दोस्तों। तो यह दवाई जो है दोस्तों मुख्य रूप से कील मुहासों को ठीक करने के लिए दी जाती है। कील मुहासों में भी वे कील मुहासे दोस्तों जिस पर सूजन आई हो या फिर ऐसी कील मुहासे जिन पर सूजन नहीं आई हो, जिसे दोस्तों हम इन्फ्लामेटरी एक्ने और नॉन इन्फ्लामेटरी एक्ने कहते हैं। दोनों ही प्रकार के जो एक्ने हैं, कील मुहासे हैं, उनको ठीक करने के लिए इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। साथ ही दोस्तों एक्ने वल्गरिस नाम की एक बीमारी होती है। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो एक्ने होती है, pimples होती है, उसके चारों ओर सूजन होती है और उनमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से पस पड़ जाती है। तो इस प्रकार के एक्ने में भी यह क्रीम डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। जब व्यक्ति की दोस्तों पिंपल ठीक हो जाती है, एक्ने ठीक हो जाते हैं, तो उस उस जगह क्या है, काले गहरे निशान बन जाते हैं, दाग बन जाते हैं। तो दोस्तों उस दाग धब्बे को, उस जगह जहां दाग धब्बा बना है उसको हटाने के लिए भी इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। साथ ही दोस्तों कोई व्यक्ति है, कोई महिला है जो लंबे समय तक धूप में रहने के कारण उनकी स्किन क्या हो जाती है, डल हो जाती है, या फिर दोस्तों उसकी उम्र से ज़्यादा उसकी स्किन लग रही हो, तो उस समय भी यह क्रीम फ़ायदेमंद है। ठीक है दोस्तों, चेहरे पर यदि दोस्तों झाइयाँ हो गई हो तो उन झाइयों को हटाने के लिए भी इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। इस क्रीम का उपयोग दोस्तों सबसे ज़्यादा ब्यूटिशियन के द्वारा किया जाता है, क्योंकि यह रफ स्किन को स्मूथ बना देती है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों कि इस क्रीम को किस तरह से लगाना है। तो दोस्तों इस क्रीम को यहाँ पर आपको लगाना है, जिस साइड पे लगाना है, जिस जगह लगाना है, उस साइड को क्या करना है, आपको पहले धो लेना है। जिस जगह आपको क्रीम लगाना है उस जगह को धो लेना है, उसके बाद उसको सुखा लेना है। उसके बाद क्रीम की थोड़ी सी मात्रा लेकर पतली सी लेयर लगाना है। ठीक है दोस्तों, जब आप लेयर लगाओगे दोस्तों इस क्रीम की, तो आपको ध्यान रखना है कि यह क्रीम आपके मुंह में ना जाए, आपके आंखों में ना जाए। इस क्रीम को दोस्तों डॉक्टर के द्वारा रात में लगाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यह क्रीम पूरी नाइट लगा के रखना होता है। ठीक है दोस्तों, और सुबह उठकर दोस्तों मुंह धोने के बाद आपको मॉइस्चराइज़र क्रीम का उपयोग करना है, मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाना है, क्योंकि दोस्तों इस क्रीम को जब लगाते हैं तो देखा गया है कि इस क्रीम को लगाने के बाद चेहरे पर हल्का सा खिंचाव होता है, चेहरे की पपड़ी उतरती है। तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको मॉइस्चराइज़र क्रीम लगाना है। ठीक है दोस्तों, यदि दोस्तों डॉक्टर के द्वारा इस क्रीम को दिन में दो बार लगाने की सलाह दी गई है, तो आप इसको यदि दिन में लगा रहे हो तो आपको क्या करना है, धूप में लगाकर इस क्रीम को नहीं निकलना है। इस क्रीम का यूज़ करने के बाद दोस्तों यह अपना रिजल्ट एक से दो हफ्ते में इसका रिजल्ट आपको मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, यदि दोस्तों आपने इस क्रीम को दस हफ्ते तक लगाकर देख लिया, आपको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर मिले। ठीक है दोस्तों, इस क्रीम की एक कमी है दोस्तों, एक साइड इफेक्ट है। जब आप इस क्रीम को लगाना बंद कर देते हो तो क्या होता है कि जिस जगह आपने इस दवा को लगाए हो तो वहां पर क्या होता है, स्किन का कलर फिर जैसे का वैसा हो जाता है। ठीक है दोस्तों, वो pimples की जगह आपने लगाए हो, डार्क जगह जहाँ पर है, दाग धब्बे जहाँ पर है वहाँ पर लगाए इस क्रीम को, यदि लगाना छोड़ दोगे तो ये दाग फिर से आ जाते हैं। इसी कारण से इस क्रीम का उपयोग जो है दोस्तों लगातार करते रहना होता है। जब आपको आवश्यकता है दोस्तों, आपको Pigmentation को छुपाना है, उस समय इस क्रीम का आप उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि दोस्तों Pigmentation जो है, pimples जो है ऊपर ना आए।
अब बात करते हैं दोस्तों कि इस क्रीम को लगाने के बाद किस प्रकार के दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करेंगे। इस क्रीम के दोस्तों साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम है, लेकिन साइड इफ़ेक्ट यदि आपको देखने को, जिस साइड पे आपने इस क्रीम को लगाया है वहाँ आपको रूखा देखने को मिल सकता है, सूखा देखने को मिल सकता है, स्वेलिंग आ सकती है, सूजन आ सकती है, रेडनेस हो सकता है, वहाँ पे गर्म महसूस होगा, जलन हो सकती है, थोड़ी सी आपको ईचिंग भी हो सकती है। हो सकता है आपको इस क्रीम के लगाने के बाद थोड़ा सा सेंसिटिविटी भी हो, स्किन पर हल्का सा खिंचाव होना, इस तरह की अलग-अलग समस्याएं हो सकती है। वैसे ये ज़्यादा सीवियर नहीं है दोस्तों। यदि आपको ज़्यादा सीवियर लगे ये सिम्टम्स या फिर कोई अन्य साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिले तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर मिले। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले समय में जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। थैंक यू दोस्तों।